राधे राधे दोस्तों, मेरे चैनल NainsheShubhamOfficial में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी सावन सोमवार व्रत की पूजा विधि 2023। तो आइए जानते हैं सावन सोमवार व्रत की पूजा विधि। यदि आप सावन सोमवार का व्रत हैं तो स्नान करें, साफ सुथरा वस्त्र पहनकर आसपास के शिव मंदिर में जाएं। भगवान शिव को अक्षत यानी चावल, सफ़ेद फूल, चंदन, भांग धतूरा, गाय के दूध, दीप, धूप, पंचामृत, सुपारी और बेलपत्र अर्पित करें। अब भगवान का पंचामृत से रुद्राभिषेक करते हुए ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। इन सब के बाद भगवान भोलेनाथ, माता पार्वती और भगवान गणेश जी को चंदन का तिलक लगाएं। इसके बाद शिव पार्वती और गणेश जी की आरती करते हुए फल, मेवा या मिष्ठान का भोग लगाएं और इस प्रसाद को सभी लोगों में बांट दें। तो दोस्तों, ये थी सावन सोमवार व्रत की पूजा विधि। अब आपको मैं बताऊंगी सावन सोमवार व्रत का महत्व क्या है। तो आइए जानते हैं सावन सोमवार व्रत का महत्व। सावन का महीना शिव जी का प्रिय महीना होता है। ऐसी मान्यता है कि जो लोग सावन के महीने में माँ पार्वती ने कठोर तप करके भगवान शिव को प्राप्त किया था। सावन के महीने में जो भक्त सोमवार का व्रत रखकर भगवान शिव का विधि विधान से पूजा और जल अभिषेक करते हैं, उन पर भगवान भोले जी प्रसन्न होते हैं और उनकी हर मनोकामना पूरी करते हैं। इतना ही शादी योग्य लड़कियां यदि सावन महीने में सोमवार का व्रत रखकर यदि माँ पार्वती और भोले शंकर की उपासना करती हैं तो उनके मनवांछित वर की प्राप्ति उन सभी को होती है। तो दोस्तों, ये था सावन सोमवार व्रत का महत्व 2023। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में मुझे हर हर महादेव जरूर बोलिएगा। हर हर महादेव, राधे राधे।